नॉन स्टॉप एंटर्टेन्मेंट के लिए सब्सक्राइब करें शिमारू चानल्स आल्स चानलैंट vic कर दो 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 की है कि मा तॉलिया देना आई आई मा के हाथ से तॉलिया लिए भीना इसका नहाना पुरा नहीं होता छोटी मेरी कमीज प्रेस कर दी हाँ हाँ बबा कर दी है कहते हैं जैसे बताया बगर करूंगी नहीं अभी ला रही हूं पिया मिलन को जाना सुबा के नौ बज़िया लेकिन यह अभी तक चार बज़ा रही है रोज चार पर आके अतक जागी है तू कोई नमक की बनी नहीं जो पानी डलते ही गुल जाएगी अरी चल बाबुजी यह घड़ी वक्त की बहुत पक्की है एक बार जो वक्त बताती है न क्यों कि मुझे 10 बज़े पहुशना था और बहुत देरी हो चुकिए चार बज़ चुक है पता है चार बगणी बंद पता नहीं क्या काम करता है मुझे तो आज समझ में नहीं आया है नास्टा करने के लिए इसके पास ताहिम नहीं है एक दिदना एक में तोड़ी आता है पैसे है क्या तेरे पास पैसे नहीं तो क्या हुआ एक दिदन आख तिरस एक दिदन एक में क्या जाएगा तेरा वोकड में थोड़ी आता है यार क्या बेटा तुझे जंड़ा चाहिए हां जी ये ले सारे जहां से अच्छा हिंदुस्ता हमारा थैंक्यू उंकल मुझे मालूमता तुम यहीं मिलोगे अगले हफते फाइट फिक्स कर रहा हूं इस मुकाबले में पैसा भी अच्छा मिलने की उम्मीद है भावी भी आगी ए चुबटना है हलो बावी हाई क्यों ठीकी तो कह रहा है वो क्या ठीक कह रहा है तुम्हारे पापा वैसी हमारा मिलना जुना पसंद नहीं करते और जब से उन्हें पता चला है कि मैं क्लब में भी डांस करता हूं तब से तो क्लब में गाते हो तुम घर चलाने के लिए। सेंडमन बने हो घर चलाने के लिए। तुम महेंनत करते हूं भीक नहीं मांगते। आज मैं भी तुम्हारे साथ गाऊँगी क्लब में। झाल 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 we are bad boys let's have some fun it's saturday night we want someone we are bad boys let's have some fun it's saturday night we want someone we want someone ॹण gibाब बादोस्टोष्टॉ *** We are bad boys, let's have some fun It's Saturday night, we want someone Girls, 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 girls High, high, high Girls याइ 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 बैट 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 बोई से सुन लो कुछ गुड गुड कुड करने आए संतो बनतो रानो प्रीतो मैं तेरा जटे तू मेरी बिलो पंगडा पालो रॉला पालो लाक हिला के रात पितालो लव लव करना तुमें सिखाएं, दिल का धरगना तुमें सुनाएं पपक्त पंगडा, पपक्त पंगडा, परता हठा दिखादे मुकडा हमें अच्छी लगती है sweet boy miss हमें अच्छी लगती है जोश वाली केस हमें अच्छा लगता है rap break dance हमी अच्छा लगता हैं मौनरो में दिल ये मचलता है देखते तुम्हें धन्दिया है भरता है देखते तुम्हें हुस्न ये बना है तेरा प्यार के लिए कले से लगाले तु करार के लिए शेम शेम यूही सीटिया बज जाते हो कच्ची कच्ची कलियों से फाइदा उठाते हो तुमने कितनी गल्सा दिल लिया लूट दिल मेरा कहता है कर दू तुम है शूट वाओ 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 कॉलर्ग तुम ह् advertisements It's Saturday night, we want someone We are bad girls, let's have some fun It's Saturday night, we want someone Fall, work and hands up, chalega See the girl how Romeo, chalega Darling, darling, carne wala, chalega Pichay, pichay, ahne wala, chalega We are bad girls, we want bad boys On the main, but I head down We are bad girls, let's have some fun It's Saturday night, we want someone We are bad girls, let's have some fun It's Saturday night, we want someone Oh, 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 oh Oh, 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 oh Oh, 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 oh Oh, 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 oh क्या बात है मा? कुछ ने बिता सोजा मा की आखो में नीम की जगा आसू और पेटा सोजाए ता मा, तु बता मुझे बात क्या है पीता, मा बापका फर्ज है कि आवलाद को आराम दे मगर मैंने तो तुम्हें सिर्फ परेशानी और तकलीफ है दिये कैसी बाते करती है मा, तुने मुझे जन्नम दिया है और पिता जी ने एजुकेशन और अब मैं बच्चा नहीं रहा, बढ़ा हो गया हूं इसलिए घर की हर परेशानी और तकलीफ दूर करना मेरा फर्ज है, अब बता तकलीफ क्या है बेटा तु तो जानता है, तेरे पिताजे की तब ये ठीक नहीं रहती, दिन बर दिन उनकी सेध गिरती जा रही है और छोटी अब छोटी नहीं रही, जवान हो गई है, उसकी शादी करनी है, यही चिंता मुझे सताती है बस मा, इतनी छोटी सी बात पर इतने कीमती आसु बहार ही हो, अरे मैंने डॉक्टर से बात भी कर लिये और अगले हफते ही पिता जी को चेक अप के लिए लेके जा रहा हूं और रही बात छोटी की, तू उसकी चिंता छोड़ो और उसके लिए अच्छा सा लड़का ढूंड, फिर दे कितने दूमधाम से मैं उसकी शादी करता हूं तूमधाम तो छोड़, आजकल सीधी साधी शादी के लिए भी लाग देड़ लाग खर्च हो जाते हैं, कहां से लाएगा इतने सारे पैसे, पैसे, अरे अपनी कंपनी से एडवान से लूँगा या दोस्तों से उधार मांग लूँगा, और तब भी नहीं हुआ तो, तो भ मां के पेट से इतना बड़ा शरीर मिला हो, उस मां के लिए अपने पेट से माई किड़ी नहीं दे सकता, मर थोड़ी नहीं जाओंगा माहा बोल, आज क्या नई मुसीबत आन पड़ी है, हम लोगों की जिंदगी में एक ही तो मुसीबत है, रोटी, और उसके लिए पैसा चाहिए, और मुझे बहुत सारा पैसा चाहिए, बहुत सारा पैसा, एक आइडिया देता हूं, ये नुकड़ पे भैंक है ना, लूट ले, त दोस्त, मुझे पैसा चाहिए, लेकिन इमांदारी का, घर पे राशन भरना है, ठोटी की फीज, दूद वाले का बिल, अच्छा बाबा, मैं आज रात को ही तेरी फाइट फिक्स करता हूं, ओके, ओके, चला जे चोहन, तू भी कपड़े बदल ले, अरे र, क्या कर रही है, तुम, तुम यह क्या कर रही हो, तुम्हारा इंतुदार, दो दिन से मिले क्यों नहीं, पूजा मुझे एक जरूरी काम से पा, चले जाना, कम से कम दो मीठी बाते तो करते जाओ, मैडम, मैं तुम्हें कितनी बार कह चुका हूं, कि बातों से पेट नहीं बरता, उसके तुम मत करो वजय, तुम अच्छी तरह जानते हो, कि लाग दो लाग बैंक से निकाल कर तुम्हें देना मेरे लिए कोई मुश्किल नहीं है, लेकिन तुम से पैसे लेना मेरे लिए बहुत मुश्किल है, मैं अपने परिवार को अपनी मैनत से कमायोई रूटी खिलाना चा कर जब लागार को तकि उरा है, यज कर दो कर दल अब से जिए है, येकिन म अपने लिए कर दो बहुता ही है!! कर दो कि को लिए चांट। कर दूर कर तो तो कि कि अ झाल कि अ कि उ अ first हुष लुष लुष और वुव औरा सिर्छी तप माईए कर द wann ब सम्हभ पाल परिष पेकन फो ओब पाल हुश त JK झज तक पर वु़ पाल पर जिए आलीär मा तू अब तक सुई नहीं तेरे घर लौटने से पहले आज तक कभी सुई हूँ इतनी देर कहां लगा दी चल आजाए आज काम बहुत ज्यादा था मा इसलिए थोड़ा उबर टाइम करना पड़ा अजय थोड़ा कम काम किया कर बेते देख तो रात के दो बजने को आए फिर सुभा उठकर तो साथ बज़े काम पर निकल जाएगा इस तरह तो तेरी सेहत खराब हो जाएगी बेता बा आपे मत कर चल खाना खाले अरे इसे क्या हो गया इतने गुस्टे से क्यों देख रही है मा से मिल लिए और बाबुजी से भी बात कर ली मगर अपनी छोटी बहन की बारे में जूटे मुभी पूचा कि कहा है वह बास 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 लड़ाई चगडा सबेरी दिन बर का ठका घर जल्दी खाना खाके सुजाने देख क्या रहे हो खाना भी या मैं खालूगा तुजा के सुजा मेरी चिंता मत करो बैया मुझे बिलकुल नहीं आरी चलो चल दिखाओ क्या हा भाया कुछ नहीं हुआ अरे दिखाओ तो सभी आपको अपना खून तक बहाना पड़ता है इस घर के लिए आप कितना करेंगे भाया सिर्फ इस घर के लिए ही नहीं यह सब मैं इसलिए भी कर रहा हूं क्योंकि तुझा भी इस गर से निकालना है किसी ऐसे घर बेज कुछिया जो आपको दर दे के मिले मुझे नहीं चाहिए ए छोटी रो रही है मैं आपके लिए और तो कुछ नहीं कर सकती भाया कम से कम आज से तो बहाने दो यह दो लिया आज आपको मस्तेक वादा करना होगा चाहे कितना ही दर दो कितने ही तकलीप हो मैं रोंगी आप नहीं लेलो ए मा क्या है इधर आना अरे बताओ तुसे इधर तो आ क्या है बताओ बोल आज तारीक कितनी है तारीक तेरा और महीना जुले क्यों क्या मा मैं भूल गया लेकिन तुझे तो याद रखना चाहिए क्या आज तेरा जुलाए है याने के तेरा जनम दिन आरे अरे हां आज तो मा का जनम दिन है हैपी बर्ट देट याद कुछ रहता नहीं है गाना वना शुरू कर देती है ला शक्रगा डबादे ये लो मुझ मीठा कर मार बख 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 मेरा मूटो मिठा किया अभी टेरा बीट पर क्यों क्यों इसलिए कि शहर की जिस कंपणी में तु काम करना चाहता था ना वहां से तेरा इंट्रव्यू लेटर आ गया है कल तुझे उन लोगने बुलवाया है कल के कल इसका मतलब मुझ जब देखो तुम्हें तो काम ही बताना आता है पर क्यों करूं मैं तुम्हारा काम अच्छा मेरे लिए वहां से क्या लाओगे अगर मुझे नौकरी मिल गई तो जो तू मांगे की बोला के दूँगा वहां से बोल क्या चीए तुझे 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 तुम कह रहे थे ना चुडिया है मेरे हाथों मेना चुडिया है अपनी शादी की बात करते हो तुझे शरम नहीं आती है तुन बेटा जल्दी कर वरना तुझे देर हो जाएगी और सुन वहां एक दुर्गा माता जी का मशूर मंदीर है इंटर्वी में जाने से पहले वहां एक जरू नारियल चड़ाना अगा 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 चेहरे पी खराशे कैसी कहीं जगडा वगडा करके आए हो नहीं सर कल एक चोड़ा सा एक्सिदेंट हो गया था आइसी अब सर्या मेरे सर्टिफिकेट्स और यह मेरे डिक्री से आई यह तो ठीक है लेकिन साथ में सिफारिश किसके लिए किया ह सर्मेरे पास किसी की सिफारिश नहीं है अच्छा पैसे कितने हैं तुम्हारे पास चीक देखो बैं मैं ठहरा सीधा आधि गुमा पिरा के बात कर नहीं सकता है तुम्हें नौकरी देखर मुझे क्या फायदा होगा इस कुर्सी पर बैठ कर कल को तुम भी तो लाखों कमाओगे सर में उत्वाई कमाऊगा जितनी मेरी तंखा होगी तंखा तो तुम्हें तब मिलेगी जब मैं तुम्हें नौकरी दूँगा ना सिफारिश है ना पैसे हैं और तुम कोई बात नहीं कर में कोई बेहन है तुम्हारी हार रामजादे अगर बार दस पेरोजगार लड़के नहीं बैठे होते जिन मेंसे एक को नौकरी देगा तू तो इसी वक्तेरा तमाशा बनाते था तूने ये कुर्सी अपनी बेहन क कि दलाली करके हासिल की होगी लेकिन हम करीब लोग ऐसी कुर्सी पर थुकते हैं समझा कि कल से काम पर आ जाना है है एक है रान होने की जरूत नहीं मैं तो तुम्हें सिर्फ आवार रहा था आम सॉरी अजय मैंने तुम्हें कुछ कड़वी बाते कही ये सिफारिश ये एक सही और इमानधार आदमी को चुना था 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 मंदिर जरूर जा क्या आना तेरा लाख लाख शुक्रह मा कि तुने मुझे ये नौकरी दिलाई मा ने कहा था कि इंटर्व्यू पर जाने से पहले आपके दर्शन जरूर करूं मगर भूल गया अब याथ से ये नारियल आया हूं कशुक्शों और लुस्प्राइभाभ दिल्ली मुझे था कि टीक प्खजक ुछ ताई! जे रहुआएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए! एड एड़ मैं एककरूएएएएएएएएएए! laughs acts policing miten एड मैं कुछ नहीं किया मैं कुछ नहीं जानता सर इस जगह को पैचानते हूं सर आप किस जगह की बात कर रहे हैं मैं कुछ नहीं जानता आप लोग जबर्दस्ती मुझे फटाने की कोशिश कर रहे हैं कर दों किस बात उठाएगा भागना चाता है पता है को रहे हैं मैं किसी बार कह चुगा हूं कि मैं कुछ नहीं जानता है मैं जानता हूं कि तुझ जानता है क्ःट कर दो आया है येस, च्या बात है। हम इसको इदेटिफाय करवाना चाहते हैं। नो, I will not allow you. Please doctor! Please don't shout! This is not your police station, this is an hospital. Please doctor, please. ये हमारा लिए बहुत जरूरी है. लेकिन एक doctor होने के नाते अपने patient की जिंदगी बचाना मेरे लिए बहुत जरूरी है. देखो, देखो इन तीनों लड़कियों को. वो, वो लड़की कोमा में है. और ये दूसरी, दूसरी अपनी जिंदगी के लिए लड़ रही है. और ये ये ऐसी हालत में नहीं है कि आपके किसी सवाल का जवाब दे सके. मैं किसी किसम की कोई सवालात नहीं पूछना चाहता हूँ. सिर्फ इन्हें इसकी शकल दिखानी है. डॉक्टर, प्लीज, समझ्द की कोशिश कीजिए. हमें इस से कल कोर्ट में लिगाना है. ओके. थैंकि डॉक्टर. मिशीतल. मिशीतल. मिशीतल, इस लड़के की दर्म देखो. और बताओ, क्या यही वो लड़का है जिसने तुम्हारा बलातकार किया था. शीतल, देखो इसे, पैचारो इसे, पैचारो. जलना मत. बताओ, हमें बताओ. शीतल, आके खोलो. प्लीज, प्लीज, आप बाहर जाये, प्लीज. बस, बस, सिर्फ एक बाहर. और क्या जानना चाहते हैं आप? जिस लड़के की सुरत देखते ही यह लड़कातने लगी है, पागलों की तरह रोने लगी है, इसका क्या मतलब निकालते हैं आप? नहीं, डॉक्टर, मैं निर्दोष हूँ, डॉक्टर. प्लीज, प्लीज, महन, मेरी तरफ देखिये, और पैचानने की कोशिश कीजिए मुझे. इन्हें बदाईए कि मैं बिल्कुल निर्दोष हूँ. पंज, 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 अब आड़ेटिफिकेशिन की कोई समत नहीं है, लग्चो असाइब. नहीं, डॉक्टर, मैं बिल्कुल निर्दोष हूँ. मैं और नहीं हूँ, मेरी बाद का विश्वात कीजिए, पुझे एक मोका दीजियों लड़की से पांद करने का अधिक पता चला अजे कौन सी जिल में है और कब चुट रहा है ऐसे आदमी को तो सबके सामने गोली मार देनी चाहिए अरे ऐसे बेटे का पता लगाने की जरूरत ही क्या है इस उम्र में बाग को मुद दिखाने लाइक ही नी चोड़ा सच कहते हो दीनु काका अगर मेरा बेटा होता तो गला घोट कर मार देती है उसे कि आई है अंदर चलिए पारवती आ गया मेरे बेटा पारवती में डॉक्साब को लाया हूं मुझे डॉक्टर की नहीं मेरे बेटे की जरूरत है अब पुलीस सेशन जाकर उसका पता थो लागा है अरे अब जल्दी नहीं छूटने वाला वह पारवती बहुत लंबी लगी है उसे जल्दी नहीं निकलेगा चोटी या कि वो दर्वादा भी बंद कर दी है वह सच पुछो तो दुख भी होता है उस पेचारे के लिए तीन तीन मासूम लड़कियों की जिंदगी उसने बरबाद की है इनसाफ से तो उसे सदा होनी ही चाहिए लेकिन उसकी हिम्मत तो झाहिए लग्यों गॉलज के बहाब दाला किनी करता है? चला था! ए क्या देखता है? क्या देखता था? मेरे को देखता है? चला, ले ले जरा! किस से किस तरह बात की जाती हैं, यह तक आप नहीं जानते हैं! किस तरह से बात करते हैं आप? शरीप और इतिदार लोगों से अच्छा हुआ आप आगे देखिए मैं एक स्पूल मास्तर कुई बच्चों को अच्छी शिक्षा देरा मेरा फर्स बनता है और आप लोग जो इंजा मेरे बच्चे पर लगा रहा है न वो बेबुनियादी है जूटा है साले खुद बेटी का धंदा करता है और अच्छी शिक्षा देरी के बाद करता है देखिए आप हमें इस तरह जलिम ना करें हम अपने अजय को अच्छी तरह जानते हैं ना जानता हूँ तेरी कमरे से भी दस केलंडारों मिली है अगर वो कल सुबा तक यहां पर हादिर नहीं कि अगर वालों को छोड़ दे छोड़ दूगा कोट के वैसले की बात इस लड़के ने और इसके दोस साथियों ने मिलकर किया और इस बात को सावित करने के लिए मेरा सबसे पहला गवा है इंस्पेक्टर विजेश शर्मा इंस्पेक्टर विजे जब आप मुल्जम को लेकर अस्पिताल पहुंचे तो वहां क्या हुआ मलतकार की शिकार शीतल डोग्रा मुल्जम को देखती पागलों की तरह चलाने लगी उसे देखकर इतनी घबरा गई कि रोने लगी चलाने लगी जद सहाब वह पहचान नहीं पाई मुझे और उसने यह नहीं का कि मैं ही वो लड़का हूं ठीक है उसने यह नहीं का मगर क्य में यहादसा पेश आया क्या आप वहीं थे जी हां मैं उस कॉलिज के क्रॉस्पॉंडेंट ऑफिसर हूं और अक्सर काम के सिलसले में मुझे वहां जाना पड़ता है उस दिन भी में वहां मवजूद था तो क्या आप विशा सिधा कह सकते हैं कि आपके कॉलिज में तीनों यह जूट बोल रहा है ओडर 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 तुम्हें अपनी सफाइब में बोलने का मौका दिया जाएगा मैं अपना आखरी और एहम गवापेश करना चाहती हूं चेतना कॉलिज की प्रिंस्पिल मिस्स प्रतिभा जेट ली मिस्स प्रतिभा जेट ली क्या आप अदलत को बताएंगी उस दिन क्या हुआ जज सहाब मेरी तीनों स्टूड़न्स रिहरसल हॉल में बैठके एक ड्रामे की रिहरसल कर रहे थी अचानक तभी मुझे किसी की चीक सुनाई दी जज सब कुछ जूट है जज साब ये ये सब लोग जूट बोल रहे है मिस्टर अजय इस औरत में तुम्हें मंदर में देखकर शोर मचाया जिसकी वज़ा से तुम गरिफतार हुएं इससे पहले तुमने इस औरत को कभी देखा है क्या इस औरत की तुम्हारे साथ जाती दुश्मनी है नहीं नहीं सर तो फिर ये बार बार तुमारा नाम क्यों कि मैं इस अदालत से दर्खास करूंगी कि ऐसे मुझरिम को करी से करी सजा दी जाए ताकि कोई दूसरा ऐसा गिनोना काम ना कर सकी कि कमाम गवाहों और सबूतों की रोशनी में यह साबित हो चुका है कि मुल्जम अजय ने और उसके दो साथियों ने मिलकर बालादकार किया ह है जो संगीन जुन मुल्जम ने किया है उसके लिए कम से कम फासी की सजा होनी चाहिए लेकिन कानून की बंदिशों ने मेरे हाथ बांध रखे हैं इसलिए दफा 376 ताजे राते हिंद के तहट यह अदालत मुल्जम अजय को साथ साल बामुशकत की सजा देती है दे शिवावर मोहे शुब कर्मन से कभू ना हटूं ना डरूं पैरी सोजब जाए लडूं दिश्चैकर अपनी चीत करूं कि अ कि मिलांग अगया है थे दूर्वादा बंद कर लो लॉट लॉट अब इस इरादत हो ठीकिया आपका अगर मेरा इरादत गलत होता तो दर्वादा लॉट मैं करता देखो तुम जानती हो मैं एडिटर बढ़ा सक्थ क्योंकि मेरा बॉस है मिस्टर वक्ष टाइम से चल चाहिए जानते हो तुम्हारी नौकरी जाने वाली है तुम्हें अच्छी रिपोर्टर हो मुझे तुम्हारे काम करने का अंदाज बहुत पसंद आई इसलिए मैं सर नोकरी चले जाने के बाद मैं तुम्हारी सिफारिश M.D. से तब कर सकता हूं जब तुम कोई संसनी खेस खबर लेकर आओ को ऐसी खबर लेकर आओ कि जिसे नंगामा मत जाए अब महंगामा मत जाए रोज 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 सोड़ी बंबलास होता है रोज सोड़ी कोई बड़ा इस बार मैं तुम्हारी मदद करूंगा यह उस लड़के की फाइल है जिसको बलातकार के जुरू में साथ साल की सजा हुई लेकिन इसके अच्छे चाल चलन की वज़े से कल यह रिया हो रहा है देखू सोर यह थो शकल से रेपिस लगता है अधालत कभी यही मॉना था लेकिन लड़का आखिर था कि यही कहता रहा है कि वह निदोश है रेकॉर्ज के मताबिख बलातकार्स तीन लोगों ने मिलकर किया था लेकिन लड़के ने अपने दोनों साथियों का नाम नहीं बताए अब बहार आते हैं यह लड़का अपने साथियों से मिलने की कोशिश करेगा या वो इससे मिलने की कोशिश करेगा। अगर तुम उन दोनों लड़कों का पता लगा कर ये साबित कर दो कि रेप के बाकी तो मुझरिम वो थे तो मेरे ख्याल में बहुत बड़ी ख़बर बन सकती है हा सर बनती तो है लेकिन अगर हम यह मान के चलें और मेरी सारी मैनत पर पानी फीर जाएगा अगर यह लड़का निर्दोश था तो असली गुनेगारों को ढूणने की कुशिश्श जरूर करेगा अगर ये लड़का निर्दोश नहीं था तो इससे मिलने को ज़रूर आएंगे इसलिए अगर हम लड़के पे नज़र रखे तो हम कोसली गुनेगारों का पता लग सकता है क्या सोच रही हो नहीं सर मैं सोच रही थी कि कभी तो और दिन आएगा जब कोई लड़का मेरा पीछा करेगा इस नौकरी के चक्कर ने तो सब उल्टा चक्कर चला दिया है अब इस लड़की का पीछा मुझे करना पड़ेगा करना पड़ेगा रोजी रोटी का सवाल है करूंगी सर तुम जा मुझे तो बदल दिया है जेलर साहब मेरे नाम के साथ एक और लफ्स छुड़ गया है मुझरिम फिर भी मैं तुम्हें तुबारा मिलना बिल्कुब पसंद नहीं करूंगा कम से कम इस जेल में तो हरकिस नहीं मिक्रमत कीजिए जेलर साहब अब मैं इस जेल के अंदर जेलर साहब तुम्हें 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 तु पुआ पुआ है अगे गनेश आईला ये सकाट आदा मिटर भी नहीं होगा रे रेपोटिया आदा मिटर तो जुरूर होगा क्या बात कर रहा है पचास रुपे की लगी चल लगी बुरा नहीं मानना मेरे को तुम्हारी सकाट का माप लेना ही होगा इसकी कोई जरूरत नहीं क्यों बे फीरो बनते हो राज चलती हुई लड़कियों के सकर्टों के नाप लेते हो मैं तुम दोनों को कानून का नाप बताता हूँ ले चलो एने थाने अच्छा हुआ जाए रुक जाओ क्या नाम है तुम्हारा अजय कहां जा रहे हो अपने घर घर कहा है तुम्हारा जवाहर नगर जवाहर नगर जवाहर नगर तो मेरा ही इलाका है इससे पहले तो तुम्हें कभी नहीं देखा यहां जी मैं चार साल बात कर जा रहा हूं क्यों चार साल कहा थे मैं जेल में था क्या मुझे सुनाई नहीं दिया क्या बोले तुम मैंने कहा ना मैं जेल में था किस जुर्म में अंदर गए थे क्या पूछ रहा हूँ मैं किस जुर्म में अंदर गए थे तुम रेप केस में अच्छा बलातकार बहुत बड़ा काम किया है तुमने मुझे मुझरिमों से सक्त नफरत है खास तोर पर मासूम लड़कियों की इज़त लूटने वालों से मेरे इलाके में रहते हो इसलिए एक सला दे रहा हूँ मुझसे बचके रहना फिर दुबारा कि जी केस में पकड़े गए तो ये तुम्हारे हाथ पौँ है ना तोड़के रख दूँगा जाओ भाईया भाया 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 तुम आगे भाया तुम छीड़े बनाव दश्कान जैसे भाया तुम छोटे तेरी इमत केसी में इस घर में कड़म रखने बाबुजी तोबदार जो मुझे बाबुची का एरह और हमारे रिष्टा खत्म हो चुकआ है हमारे लिए तू मर चुका है और तेरे लिए हम समझा मैं कैसी बात कर रहे हैं चार साल बाद बेटा घर लोटा है और आप देश के लिए कोई जंग जीत के नहीं है जो मैं इसका स्वाकत करूं इसने मेरा तुम्हारा अपती बेहन का सब का मुझ काला कर दिया है देख देख तेरे कारण इसका घर से बाहर निकलना बंद हो गया है लोग ताने मारते हैं इसको जुम्ले कसते हैं इस पर जा चला जा यहां से बड़ी मुश्किल से हमारे जख्म भरे हैं उन्हें मत कुरे मत कुरे दूने जा ए भाई चलना साइड में खड़ाओ पता नहीं दिन में भी क्या क्या सबने देखते रहते हैं अरे अरे कौन हो भाई तुम औरे क्या चाहिए जी यहां मेरे मेरा मतला में चौहान साब रहते थे पॉल इस ऑछे अच्छा कहीं तुम उस स्कूल मास्टर की बात थो नहीं कर रहे हो जी हाँ जी हां मैं उन्हीं की बात कर रहा हूं कहां है वो उन्हें मरे हुए तो चार साल हो गए यहीं यहीं तो गले में रसी डाल कर जूल गए थे वो और उनकी अत्मी और बेटी उन बेचारों के साथ तो बहुत बुरा सलुक किया इन लोगों ने घर का भाड़ा कहां से चुकाते घर से निकाल दिया मकान मालिक ने आठ दस दिन तो यहीं पड़े रहे बेचारे सड़क के किनारे और फिर एक दिन किसी शराबी ने उस लड़की की इज़त पर हाठ डाला उसके बाद वो दोनों मा बेटी पता नहीं कहां चले गए पर तुमने तो यह बताया नहीं कि तुम यह सब क्यों पूछ रहे हो वैं चोवन साब का बेटा हूँ अच्छा अच्छा तुम ही हो वो जिसकी वज़े से सारा परिवार तिनके की तरह बिखर गया अरे इतनी ही प्यास लगी थी तो किसी बाजार में जाके बुझा लेता मासूम लड़कियों की इज़र पर हाट डाले की क्या ज़रूरत थी चल दफा हो जा यहां से नेलो देखो बेटा तुमारे डेटी तुमारे लिए क्या लाए है कब तुम कब तुम अपनी गहरी नीन से जागोगी बेटा कब तुम अपने डेटी से बात करोगी तुमारा मुझरिम सजा काटकर बाहरा आ चुका है बेटी लेकिन जो सजा उसने काटी है वो बहुत कम है मैं तुमसे वादा करता हूँ कि जब तक वो इस धरती पर है मैं हर पल उसके किये की सजा उसे देता रहूँगा मैं तुमसे देता रहूँगा मैं तुमसे देता रहूँगा मैं तुमसे बाहरा रहूँगा मैं तुमसे ड़्या तुमसे तुमसे लेकिन पर लेकिन पल्चान तुमसे जाए प्ल्चान तुमसे लेकिन और कर दो कर दो का जड़ी दो झाल स्थांट करें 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 ऩंत करें गॉन गॉन अ गॉन अगर तुम्हें सब्सक्राइब तो चाल से बार दूगा वो यहीं कहीं होना चाहिए बिल्कुल लेकिन उससे ढूनना आसान नहीं होगा सर आईसी जोपरपट्टे में मुझरिम को दिन में ढूनना ना मुम्किन होता है रात को कहां से ढूनेंगे मेरे ख्याल से हम लोग यहा जलो, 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 पाफ्कना, मैं तुमे मार्वाने जी जाताता, जे दिन बुलेस मेरे बीचे लगियोटी माचे, माचे मां अम bald *** मा, मुझे कलत मत समझना. मैंने कुछ नहीं किया, मैं तब भी भेकासूर था उार आप ही भेकासूर माप ए तेरी कसम खाता हूँ मा, मैंने कुछ नहीं किया मैं जानती हूं, बेटा, मैं मेरे रा कुन इत्ना गंदा हो ही नहीं सकता है मा वै तो उस दिन इंटर्वियो के बाद मंदीर गया था देवी मा की दर्शन करने बस मही बस बस बीट excel गद्ष। जानती हूं कुछ कहने की जरूरत नहीं तो मंदीर गया था आई देवी की पूझा करने के लिए और देवी माने तुझे चुन लिया उन लोगों को सदा देने के लिए जो औरत को औरत नहीं समझते जुपर जुल्म करते हैं, आत्याचार करते हैं, उतका बलत करते हैं तेरे पिता जी लोगों की ताने बरदास्ट नहीं कर सके और करने भी कैसे जो बेटा उनकी जान था, जिस पर उन्हें गारून था उसी के बारे में लोग इतनी गंदिया और गिरी हुए बात ने करें, उन्होंने जान देर दे तु जानता है, मैं क्यों जी रही हूँ एक दिन तु लाट करकर आएगा, और उन शैतानों को सदा देगा, जो हमारी बर्बादी के जिम्मेदार है अपने बाप के नाम है, माँ की कोप पर और खुद अपने माथे पे लगे कलम को दोएगा मैं तुझ से वादा करता हूँ मा, हमारी बर्बादी के जिम्मेदार दुनिया के किसी भी कोने में चुपे हूँ मैं उन्हें ठूंट कर सजा दूँगा, इस दुनिया और समाज के सामने अपने आपको बेगुना साबित करूँगा मैं अचे मैं आज के बाद तेरा मूँ उस दिर देखूंगी जिस दिर बस माँ मा, छोटी का है? छोटी बताती हूँ डॉक्टर साब मेरी बेहन है यहां पर, छोटी. छोटी? कौन छोटी? रूपा छहान नाम है उसका. रूपा, रूपा तुम्हारी बेहन है? मगर उसका भाई तो, हाँ डॉक्टर साब. रूपा का भाई मैं नहीं. आजय, ये चार साल से जापन नहीं था न? तो इसकी जग आजा खुद अपनी आँखों से देख ले आज तुम लोगों को पद्दा है मेरी शादी होने वाली है मैंने अपने शादी की काट सब को बाच दिये बस एक तुम लोगों को इदेना भूल गई देखो तुम लोग भूलना नहीं आज जरूर आना तुम लोग आओगे ना लो तुम भी लो तुम भी लो और तुम भी लो देखो तुम लोग जरूर आना हाँ बहुत मसाएगा मेरे बैया अब बड़ी धुम्दा से मेरी शादी करने वाले हैं चालती वो शहर गये हैं मेरे लिए शादी का जोड़ा लाएंगे मेहरी की पैकेट लाएंगे और यह सारी से मेरी शादी में बहुत रोओगा यह मेरे शादी का कार्ट देखो तुम्हे जरूरा आना पड़ेगा हां अगर मेरे भैया रोए तोने रोने मत देना चुटी चुटी मैं मत चो मुझे मुझे सर्फ मेरे भेया चू सके तुमने कैसे चो मुझे रूपा रूपा तुम जहां क्या कर रही हूँ मैं अपनी शादी की कार बाट रही थी जूपा, अपनी शादी के कार कोई खुद थोड़ी बांता है, लाओ मुझे दे दो मैं बांदूँगा और तुम चलो, तुम्हारा दवाई पीने का टाइम हो गया है, तुम दवाई पीलो अरे हाँ, मैं तो भूली गेती, चलो, चलो चार साल में क्या क्या हो गया, बाबुची दुनिया छोड़कर चले गए, वहां घर से छोपड़े में भाज़ गई और चोटी, चोटी बागल खाने यह सुब देखने के बाद तो पूजा से मिलने की हिपात ही नहीं होती, पूजा के बारे में सोचने से अब कुछ नहीं होगा, क्योंकि अब तुम चाहो भी तो उससे मिलने ही सकते, हाँ आज है, पूजा बस दुनिया में नहीं रही, क्या, तुम्हारे जेल जाने के बाद उसके डैड़ी उसकी शादी जबरदस्ती किसी दूसरे के साथ करना चाहते थे और तुम तु जानते हो पूजा तुमसे कितना प्यार करती थी जान देदे थाराम साथे मेरा दो क्रोड का माल तुम लोगों ने गवा दिया कौन था वो इंस्पेक्टर जिसने इतनी हिमत की कौन था कि कौन है आप शकल से इतने ना समझ तो नहीं लगते हो तुम तुम्हारा एक आदमी हस्पताल में मरने से पहले डरो नहीं उसने सिर्फ इस जगा का पता बताया है तुम्हारा नाम नहीं बहुत खुश किसमत हो तुम बच गए वरना यहां आने की बजाए मैं तुम्हें पुलिस टेशन में बुलवाता और पुलिस टेशन में मुझरुमों के साथ किस तरह से पेश आता हूं मैं ये किस कि मुझरिम से ही पूछ कर देखना इंस्पेक्टर साहब शायर आपको कोई गलत पहमी हुई है मैं मुझरिम नहीं बिजनसमें हूं इंपोर्ट-एक्सपोर्ट का कारोबार करता हूं कारोबार ठीक कहा तुमने मौत खरीदते हो तुम और मौत पेश्टे भी हो इंपोर्ट-एक्सपोर्ट लेकिन एक बात याद रखना खंते नहीं इंस्पेक्टर चाहे तुम जानते नहीं तुम किस से बात कर रहे हो बहुत अच्छी तरह से जानता हूं मैं तुम्हारे सारे खानदा को तुम्हारी मां चंपा बाई के कोठे पर मुझरा करती थी और तुम्हारा बाप बच्चों की वाड़ी का मश्यूर भड़वा था सच कड़वा लगा ना इंसान का इतना सच बोलना भी अच्छा नहीं कि इसकी जबान को रुपने के लिए उसकी सास को बंद करना पड़े यह दमाचा मैंने तुम्हें अपनी वर्दी की क्रीज खराब करने के लिए मारा है और याद रखना यह एक्सपोर्ट इंपोर्ट का धंदा जितनी जल्दी हो सके बंद कर देना क्योंके मौत के सौधागरों को ज्यादा दिन जीने की मौलत नहीं देता मैं मरेगा मरेगा यह हरामजादा मेरे ही हातों से मां तुम मुझे इस तरह धोकर नहीं दे सकती तुमने यह उस अड़की को एक दिन पहले जेज सी रिया करवाया मैं तुम्हां ठीक नौबजे पहुच गई थी लेकिन संडे होने के कारण उसे एक दिन पहले छोड़ दिया गया अब तुम ही बताओ इसे मेरा क्या कुसूर करूंगी अरे यह तो भाई रेपेश है वहां मा तुन्हें ते पमाल कर दिया अम्मा मैं ते राश्प्री यादा बात में करूंगी तेले अपनी रोजी रोडी का दनास करतूं हाँ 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 था है और इसना बोज मैंने अपनी सारी जिंदगी में पहले कभी नहीं उठाया तब ठेडी हो गई और फाइल उठाकर लाने के लिए मुझे मत बोलना भाई में और फाइले लाने के लिए नहीं बोल रहा यहां पर जितने लगता है तेरी जिन्दगी में कोई और भी दिल्चस्प भी ले रहा है पड़ी जोरों की भूख लगी है भाई पहले तो फेट पूजा करो उसके बाद धरुआता खुला है मैं गल्ती से ताला लागा है बिना तुनी चला गया है तुनी ताला मेरे सामने लगाया था इसका मतलब चोर हाथ साफ कर गया चोर हाथ साफ कर गया चोर हाथ साफ क्यों है चल अंदर चल चल वाह क्या खुश्बू है तुम लोगों ने आने में 10 मेन की जल्दी कर दी बढना मैं स्वीटीनष भी बना लेती कौनों तुम ओ स्रुलिए यह सारा खाना दूने हम दोनों के लिए बनाया और आप दोनों के लिए नहीं हम तीनों के लिए है यह cuttings तुमने लगाई हैं यहां हाँ सोचा था तुम्हारे काम आएंगी लेकिन बाते बाद में पहले खाना ओके हाँ चलो कौन हो तुम ब्रदर यह तुम्हारा दोस्त कुछ ज्यादा ही romantic mood में है मिस्टर हाथ छोड़ के बात करो मेरी एक complaint तुम्हें चार साल के लिए rape case के जुर्म में अंदर कर सकती है मैं एक press reporter हूँ समझें नहीं सिस्टर ऐसा ख़जब मत करना तुम तो अच्छी लड़की लगती हो वो तो मैं हूँ ही इसीले तो यहाँ इसी इसकी मदद करने मगर यह तो हाथ पकड़ता है क्या मैं पूछ सकता हूँ कि तुम मेरी मदद क्यों करना चाहती हूँ क्योंकि मैं जानती हूँ कि तुम बेगुना हो और तुम्हें फसाया गया है इसलिए मैं तुम्हारी मदद करना चाहती हूँ मुझे किसी के मदद की जरूरत नहीं. ये मेरी अपनी जंग है. और उसे लड़ूगा भी मैं ही. मैं जानती हूँ कि ये तुमारी अपनी जंग है और तुम इसे खुद लड़ना चाहते हो. लेकिन इस जंग में अगर तुमारा कोई साथ देना चाहे, तो उसमें कोई बुराई ही तो नहीं है ना May I come in? Yes, come in. Madam, मैं Bombay Times की रिपोर्टर हूँ और ये मेरे दो साथी हैं. बैचिए. Thank you. कहिए मैं आपके लिए क्या कर सकती हूँ? जी, आज सी चार साल पहले आपके कॉलेज में तीन लड़ियों का रेप हुआ था, उसी के बारे में जानना चाहते हैं. हाँ, हुआ तो जरूर था, लेकिन उस वक्त मैं प्रिंसिपल नहीं थी, मिस्स जेटली थी. उनके हस्बंड मिस्टर जेटली भी इस कॉलेज के कर्रिस्पॉंडट है? वो अब नहीं है. क्या आप उनका एड्रेस दे सकती है? I'm sorry, आज से चार साल पहले, मिस्टर और मिस्स जेटली कार एक्सिजन्ट में मारे गए. मगर आप उन तीन लड़कियों का एड्रेस दे सकते हैं, जिनका रेप हुआ था? हाँ, उसमें से एक लड़की ने आत्महतिया कर ली थी, और दूसरी इंस्पेक्टर की बेटी है, जो अभी भी शायद पोमा में है. हाँ, शीतल का एड्रेस मिल सकता है. Yes, मैडम. राम सिंग, इन्हें शर्मा जी की पास ले जाओ, और देखो, शीतल डोगरा का एड्रेस मिलता है, तो इन्हें दे दू. जी मैडम. आप जाहिए. Thank you. Welcome. झाहिए. कर दो कर दो कर दो कर दो आखों में बसा कर खाब तेरे मैं जूमती रहते हूं आखों में बसा कर खाब तेरे मैं जूमती रहते हूं तेरा नाम हदेली पर लिख कर मैं जूमती रहते हूं I love you, I love you, I love you, I love you I love you, I love you, I love you, I love you I love you, I love you, I love you तु जाने जिगर, तु जाने जिगर, तु जाने एहसास है जहां भी रहे, जिस जगा भी रहे, तु मेरे पास है जब है निगाहों का जादू तेरी जहां की खबर है, ना अपनी खबर, ना अपनी खबर पागल की तरह मैं हर दम, तुझे ढूंडता रहता हूं तेरा नाम हथेली पर लिखकर मैं जूंता रहता हूं आँखों में बता कर हाथे मैं जूंती रहती हूं तेरा नाम हथेली पर लिखकर मैं जूंती रहती हूं I love you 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 तेरा नाम जानम ओ जानम ओ दिल बर मेरे दिल में है खयालों में तू, खयालों में तू, खाबों में है जलाए हैं दिलने वफाते दिये मेरी जिन्देगानी है तेरे लिए समीता है आँखों में मैंने तजे तो छुप रपिचा है तो छुपना सके चुम ना सके तुझे दिल के आईने में मैं देखती रहती हूँ तेरा नाम हथेली पर लिख कर मैं चुमती रहती हूँ आखों में बसा कर खाब तेरे मैं चुमता रहता हूँ तेरा नाम हथेली पर लिख कर मैं चुमता रहता हूँ I love you I love you I love you I love you को यह मुझे पर चालो कहिए नमस्य बहन जी मेरी कंपनी बहुत सस्य दावों में बहुत अच्छी चीज़े बनाती है जैसे अचार जैम बगेरा सॉरी मुझे कुछ नहीं खरीबना कम से कम देख तो लो शीतल शीतल तुम्हे नाम कैसे पता चला कौन हो तुम यहीं दरवादिक पर बताओ या अंदर चल कर आईए अब बताओ कौन हो तुम और यहां क्यों आई हो मैं एक प्रेस रिपोर्टर हूँ और यहां सिर्फ यह बताने आई हूँ कि जो लड़का तुम्हारी वज़े से जेल गया था और यहां हो जगा है तुम्हारी वज़े से उसकी पूरी जिंदगी बरबाद हो गई उसके पिता ने खुद कुशी कर ली उसकी बहन पागल खाने पहुंच गया और तुमने तुमने आराम से शादी कर ली क्या एक बार भी तुम्हारी आत्मा ने तुमसे यह नहीं पूछ कि तुम्हारी वज़े से एक बेगुना लड़का गुनिगार ठेहराए गया है लेकिन मैं क्या कर सकती हूं कम से कम तुम उसके माथे पर लगा हुआ बदनावी का दाग तुम्हारे सिर्फ रिक्ता कहने से कि उससे तुम्हारा बलातकार नहीं किया है वो एक इज़त की जि करना ही होगा यह रहा मेरा काड ठीक तर्सवजे पहुंचाना और हां कलाना जरूर वरना पर्सों के अकबार में मुझे यह कहानी एक पार फिर छापनी पड़ेगी तस्वीर के साथ कि अच्छा चार साल की सजा काटने वाला मुझेम अप राधी या निर्दोष अच्छी हैडलाइन है आटिकल भी अच्छा था लेकिन इसे अकबार में मैं छापूंगा नहीं क्यों इसलिए कि तुम्हें ऐसी मन-गडण कहानी लिखकर लाई हो जिसकी सच्छाई सिर्थ त ही सच्छा ही है सर आप ये खबर एक पार चापके तो देखिए दूद का दूद और पानी का पानी अपने आप हो जाएगा तुम्हें के ये भैंसो का तबेला लगता है जो दूद और पानी की बाते करने लेगी देखिए सर आपने एक इस मुझे सौंपा था और जब मैं इस केस की वहराई तक पहुंच गई हूं आप मेरी खबर चापने को तयार नहीं है देखिए सर आपको ये खबर चापने ही पड़ेगी वरना वरना क्या करोगी संटाइम जगपार वाले मेरा आर्टिकल चापने को तयार है यानि तुम मेरे दुश्मन अगवार वालों के आर्टिकल चापने वाले के नहीं है आप शाइद रित्त को मिलने आई हैं लेकिन रित्त तो घर पर है नहीं मैं आपसे मिलने आई हूं मुझसे जी मेरे नाम शीदल है मैंने पहली बार आपको हॉस्पिटल में देखा था पुलीस लाई थी आपको पैचानने के लिए तो वो आप थी जिनोंने मुझे पैचाना था आप मुझे गलस समझ रहे हैं उस दिन पुलीस ने भी गलस समझा था न तो यह कहना चाहरी थी क्या आफ वो नहीं है वो रात मेरे लिए बहनक सपने की तरह थी में डर के मारे चीकने चिलाने लगी और पुलीस वालों ने पाइब से भी मिलने गई इसकी बात कर रहे हैं तो नाडम आपने जिस लड़के को पैचाना है वो उन में से नहीं है अगर आप पैचाना ही चाहती है तो मैं आपको बताती हूं लोगों के बारे में मेरी जबान तो मेरे पिता जी ने बंकर आपने बोलने के इमत की है मेरे सामने खड़ा कर दिया और मैंने के दिया कि यह है वो क्योंकि जिस तरह तुम मजबूर थी अपने बीटा के वज़न से उसी तरह मैं भी मजबूर थी अपनी बेटी से मेरे बीटी का वीडियो कैसर निका लिया था शीतर तुम्हारे शादी तो होने वाली है पर मेरे पैसा नहीं करती तो मेरे बेटी की हस्ती खेलती जिन्तके में आग लगा देती पेटी अधिया मैं चाहती हूं कि आपकी माथे पर लगा ये बद्दामी का दाग धूल जाया अगर मैं इसमें कोई मदद नहीं कर सकती सरा सूचिए क्या होगा मेरी इज़त का मेरी खांदान ये मेरी बेटी है मेरे पती की दिल की धड़कर और उस बलादकार की निशानी जिसे वो अपनी बच्ची समझ के बहुत प्यार करते हैं और जब उन्हें ये पता चलेगा कि वो उसकी बाप नहीं है तो क्या पीती की उन पर क्या होगा इस बच्ची की भवशी का रहा मेरे बस ये थोड़ा कुछ है जो मैं आपको दे सकती हूँ आप ही मुझे इस बनाभी से बचा सकते हैं बने मने के सिवा मेरे पास है कोई जारा नहीं रो मत बहन तुमने मुझे भाया कहा ना तो तुम मेरी बहन जैसी हुई मैं अपनी एक बहन तो खो चुका हूँ दूसरी नहीं खोना चाहता हूँ तुम्हारे बेताजी ने तुम्हें खामुश कराकर बिल्कुल सही किया क्योंकि सच मुझ सच्चा ये अपनी कीमत खो बैटी थी हुआ है तुम घर जाओ और सब कुछ बूल जाओ लिए तु भी अधार पूल जाएक ये विए जो कुछ आपने मेरी लिए किया मैं इसका बदला तो नहीं चुका सकती लेकिन हाँ इसके बदले उन गुनेगालों के बारे मैं सब कुछ बदा सकती हूं मैं कि मैं सब कुछ जानती हूं लोगों के बारे में हूं जो सम्मान जो प्यार आप सभी ने मुझे दिया है उसके लिए मैं आप सभी माता हूं बहनों और भाईयों का आभारी और आप सभी से मैं कहना चाहता हूं आपकी सोईचेतना को जगाना चाहता हूं आपको आप इसे मिलाना चाहता हूं दैयेर अफ वोमें नारी वर्ष आया और चला गया क्या हुआ कहा है नारी वही है जहां पहले वो थी यह तो सरकार और नेताओं के एक चाल थी कि हमारी भोली भाली मातां और बेहनों को फुसला करें उनका मुठ्ट हासिल करने के मैं यह कहता की सरकार नार्यों के बारे मैं सूचती नहीं है सूचती है कि मकारती कुछ नहीं करती कुछ ये देखिए ये चार साल पहले घटना घटी थी तीन मासुम लड़कियों की इज़त को डसा था इस नाग ने चार साल की सजा काटकर जेल से बाहर आगी है मैं अब मातां उसे बहनों से पूशना चाहता हूं कि चार साल जेल में valeurने के बाद क्या यह नाग दसना छोड़ देगा नहीं ये और नजानेया इसे कितने साथ हमारे देश में घूम रहे हमारी बेहनों की जड़स रहे हमें इंका सर पुचलना होगा महत्मा गांधी ने कहा था मैं उसे दिन इस देश को आजाज समझूँगा जब इस देश की नारी आधी रात को बारा बजे घर से बाहर निकल सकेगी यहां तो पुरुष सुरक्षित नहीं है पुरुष यहां तो दिन में नेताओं को मंतियों को पांच-पांच कमांडों के साथ बुलेट टूफ कार में घूमना पड़ता है बड़े शर्म की बात है जो खुद को रख्षित नहीं है नारी सुरच्षा क्या करेंगे नहीं चाहिए नहीं चाहिए दूनिया को बता देना चाहता हूं कि इस देश की नारी सरकार बना भी सकती है सरकार गिरा भी सकती है हमारे देश में एक पुरुष्ट मुकाबले साथ नारियां है और इसलिए यह जंग मैं आपके प्यार से और आपके आशिरवाद से लड़ना चाहता हूं और मुझे इस बात का यकीन है कि जंग मैं जीत कर दिखाऊंगा अलो जारी निकल चुकी है ओके कर इंगल चुकी कर दो कर दो कि अर दो कि अर्रक भाओ और मघब से कर दो कि अर्रक ऐने बती है कि इंगल अर्रक दो कि वंगल में बती है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि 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 अरे नहे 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 जिसने भी मुझ पर हम्ला किया था उसका निशाना बहुत ही बुरा था और वैसे भी मेरी जान इतनी सस्ती नहीं कि कोई भी एरा-गरा यूही रास्ता चलते छीन ले भाई साहब मैं बिलकुल ठीक हूँ ने ने आप बेफिकर रही है दन्यवाद मगर आपको इतना बेफिकर नहीं रहना चाहिए बावा साहब अरे आये आये इंस्पेक्टर साहब आये कुछ पता चला अभी तक तो नहीं मैं आपसे कुछ पूछने आया हो पूछ यह आप पर हमला करने वाला शक्स मेरा मतलब है आपको किसी पर शक है आपकी कोई परसनल या पॉलिटिकल दुश्मनी मेरा कोई दुश्मन नहीं बाब साहब यह बात तो इतने कॉंफिडेंस से वही कह सकता है जो यह जानता हो कि उसका दुश्मन कौन है मगर मेरा तो सचमुछी कोई दुश्मन नहीं है अब ही आपका कोई दुश्मन नहीं है लेकिन जरा आप अपनी पिछली जिंदगी में जहांकर देखिए हो सकता है कि कीजिए क्या याद करो इंस्पेक्टर सहाब मैं तो एक समाश सेवक हूं मेरी जिंदगी खुली किताब है मैं अपनी जिंदगी के बारे में उतना ही जानता हूं जितना की लोग कुछ भी दबाचिपा नहीं है मेरा बहुत खुबसूरत फूल हैं हाँ यह सब फूल उन लोगों ने भेजे हैं जो मेरी जिंदगी से बहुत प्यार करते हैं मगर एक शक्स ऐसा भी है जो आपकी जिंदगी से बहुत नफरत करता है इस बार तो उसका निशाना चूप गया लेकिन अगली बार मेरा मतलब है कि अधर अपने ध्यान रख्यान कि और अपने पिश्ली जिंदगी को याद करने की कोशिश कीजिए अगर कुछ याद आ से व्याद है तो मुझे याद कीजिए गहार कि वह अब दा भी बहुत लगता है यह बागीचा पहला आपको सब से जयादा प्यार करता है आओ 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 आज मुझे विश्वास हो गया कि मैं इलेक्शन में हार ही नहीं सकता देखा लोगों को कितनी चिंता है मेरी कितना खयाल रखते हैं मेरा यह उसी का तु सुबूत है स्वोर्ड़ आओ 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 Tamara टेलिफोन लाओ हैलो कंब अच्छा हुआ अच्छा हुआ गोली लगी नहीं कहीं लग जाती ना तो मैं उस सालिक है अरे नहीं नहीं मैं बिल्कुल ठीक हूँ पहले जैसा हटा कटा लेकिन बाबा यह हुआ कैसे मैं पबलिक मिटिंग से लोट रहा था कि अच्छानक ठीक गाड़ी के सामने रोड पर एक गुद्धा खड़ा हो गया और सालिय ने धना धन्क हो लिया चलाने शुरू कर दी किसमत अच्छी थी कि मैं पच गया अगर पता चल जाए कि वह कौन था तो साले को काट कर देंगे नहीं पता यह तो नहीं चला बाबा तुम Essay के साथ कह सकता हूं कि मुझ पर हमला करने वाला ये नहीं मैं कहता हूं यह अदनी है यही यह नहीं इसने एक मामली सा लड़का और सबसे बड़ी बात यह है कि मुझपर हमला करने वाले बुद्धा था नजरे भी कमजोर थी उसकी एक गोले निशाने पर नहीं लेगी फिर तुम्हें अकबार कौन बेज सकता है और चार साल के बाद एक आर्टिकल भी तो चपा है उस सबके को लेकर ठीका ज्यादा टेंशन मतलो मुझपर छोड़ दो हां बाबा मैं सब समाल लूगा तुम फिकर मत करो कर दिया ठाक मरिया बाबा ले लिया बदला मैं तो समझती थी कि मैं बहुत बहादर इंसान के साथ हूं जो एक ही गोली में काम तमाम कर देगा वगर तुम तुम्हारी तो हालत खराब हो गई एक भी गोली निशाने पर नहीं लगी तुमसे अच्छा निशाना तो मैं लगा सकती थी अगर उसे मारना होता ना तो गोली उसके आस-पास नहीं सीथी उसके सर में लगती है लेकिन मरने से पहले उसे मालूम होना चाहिए कि उसे कौन मार रहा है और उसकी मौत क्यों हो रही अरे सिस्थर तुम्हारा मुझसे यह गोली बंदू की बाते अच्छी नहीं लगते तुम्हारा काम है कलम चलाना तुम कलम चला और बस क्यों तुम समझते यो कलम चलाना बहुत मामूली बात है ब्रदर तुम्हें इसकी ताकत का अंदाजा नहीं है इसके सामने बड़ी- कि यह रही तुम्हारी बंदू और यह इसकी गोली अबस हो गया है यह ब्रादर से मैं इतना पसीना क्यों छूट रहा है नहीं यह सब मुझसे देखा नहीं जाता ना मगर सिस्टर आज तुमने मुझे ऊपर भेजने का पूरा प्रोग्राम बना लिया था तुम्हारा इल्जाम ठीक है मगर हमें यह तो पता चला कि असली गुनेगार कहीं हमारे आसपास ही है अच्छा सिस्टर रात बहुत हो गई है अब आप सोजाईए आज मुझे नीद नहीं आएगी क्यों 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 नानी के घर के जिस तरह टुकडे हुए हैं वो मेरे सपने में जरूर आएंगे देखो जो होना था वो तो हो गया अब उसके बारे में सोचकर अपनी सेहत का नुकसान क्यों करती हूं नानी के घर को जोड़कर किसी और के बारे में सोचो नींद भी अच्छी आएगी सपना यंद चेख आया टीकोन आया विल कलु नीरा बचराजरा आया दिखोन आया दिल का लुट नेरा बज़ना सरा ना जाने इक निकाह में क्या ले गया कोई मेरी तो उसे दिखी छरा ले गया कोई ना जाने इक निकाह में क्या ले गया कोई आया पिखाना आया एक बनो तेरा मज़ नज़ना नजाने एक निगाह में क्या ले गया कोई मेरी तो जिन्दगी चुरा ले गया कोई नजाने एक निगाह में क्या ले गया कोई अब कैसे चैन आए बताए निगाह या अब दिल पे एक्तियार है ना खुद पे एक्तियार ना लग हिले ना सीने में हर चल कहीं हुई दिल हार आए और खबर भी नहीं हुई चुकी से हम अपना बना ले गया कोई मेरी तो जिंदगी चुरा ले गया कोई नजाने एक निगाह में क्या ले गया कोई प्रक्तियार आए भी एक प्रक्तियार ये मेरे खुदी ये बस निगाहों की तेरी चांद रख दे कहीं है बाँ तो पढ़ दे कहीं है बाँ ये हाले दिल हुआ है तेरी आशिकी के बाँ हमको तो अब हमारा पता भी नहीं है या हम तो तो अब हमारा पता भी नहीं है या सासों में अपनी हमको छुपा ले गया कोई मेरी तो सिजदगी चुरा ले गया कोई न जाने एक निगाह में क्या ले गया कोई मेरी तो सिजदगी चुरा ले गया कोई न जाने एक निगाह में क्या ले गया कोई आया, नी कोला आया निका लुपी न बचना से लग आया, नी कोला आया निका लुपी न बचना से लग क्या काम है क्यों मुलाया मुझे यहां बास यू ही तुम्हें देखे हुए बहुत दिन हो गए ना इसलिए दिल चाहरा था तुमसे मिलने को यह बताओ क्या प्यों कुछ नहीं काम क्या है सुना है कलाप अपने पतीटे साथ में पाल जा रही है जाओ जरूर जाओ बहुत अच्छा मौसम है वहां का लगे हाथों मेरा एक काम दियो जाए डालेंगे एक छोटा सा पैकेट है जिसे तुम्हें अपने साथ लेकर जाना हो इस पार मुझे यह नहीं होगा अरे ज्यादा नहीं है सिर्फ दो किलो ड्रग्स है और तुम तो जानती है एक घंटे के अंदर मैं तुम्हारे तो सो वीडियो के असिट्स मार्केट में डाचा आफिक कब तक तुम मुझे ब्लैकमेल कते रहोगे ने कोई नहीं एक जज की पत्नी हो जाने मन इसके लिए तो ये काम मैं तुम्हें दे रहा हूँ जज साब के साथ जाओगी तो किसी को तुम परशकी नहीं होगा नहीं कोई तुम्हें चैकर है नहीं नहीं देखो बंदामी सिर्फ तुम्हारी नहीं होगी तुम्हारे साथ साथ तुम्हारे पूरे परिवार की तुम्हारे पूरे घराने की बंदामी होगी ले जाओ से सुनिये मैं आपके कुछ मदद कर सकती हूँ करो तो अच्छा है भगवान तुम्हारा भड़ा करेगा आराम से उठाना कहीं लगना जाए अज तुम नहीं होती तो मैं चाड़ा नहीं पाता की चाड़ा आराम मुजे घर जाने मैं चेथियो मुझे घर जाने दो बदेटो मुझे घर जाने दो मुझे घर जाने मुझे चुटा चाने मुझे चुटा मुझे चुटा मुझे चुटा चाने मुझे चुटा चाने मुझे चुटा चाने मुझे चुटा मुझे चुटा मुझे चुटा मुझे चुटा मुझे चुटा झाल झाल जुली, टाइम बहुत हो गया, मैं घर चरती हूँ, अच्छा बाई बड़र, बाई पाल हर्ड़र बच्चा कर अंहें उख कर दोल कि अवजारा वें go जोकाओ फिरा Soon और कर दो कर दो कर दो ऩब दो खुछेंग खुट कर दो कर दो कर तो पर तो तिन पर अब तर अब तक ताउर ना कि क्षिए आप मजबूत गडाव तुम यह कहना चाह रही हो ना आप अपने आप को गड़ा तुम्हारे बिस्तर बिज गया, अब क्यों चाह्जाए। वह, क्या बिस्तर है, क्या घर है? अजे, तुम्हें नहीं लगता कि मैं जुनिया की सबसे खुशकिसमत लड़ी हूँ, जो रोज एक नए घर में रहती है। तुम जानती हो, एक जगा नहीं रह सकते हैं हम, फिलाल ये जगा महफूज है, सोजाओ. मीन नहीं आरी दोस्त, बाते करते हैं ना? क्या बात करनी है? जानती हो, ये क्या है? मंगल सूत्र. और जानती हो, इसे कहां पहनते हैं? अच्छा छोड़ो, इंट्रेसिंग बात करते हैं, ये बताओ, तुमने कभी किसी लड़की ये होटो को चुमाए? रितु, बातें बन करो और प्लीस हो जाओ. ओके, जो हुकम? गुद नाइट. गुद नाइट. गुद नाइट. रुद नाइट. के दो के दो तिल की बादी ऐसा पल पिर हो नहो मुझे तुम से मुहापत है मगर मैं कहे नहीं सकता करो तो क्या करो बोले बिना भी रहे नहीं सकता मुझे तुम से मुहापत है मगर मैं कहे नहीं सकता के दो के दो तिल की बादी ऐसा पल पिर हो नहो ना रहू में ना रहे कुं कले कल के ओना मुझे तुम से मुझे तुम से मुझे तुम के सोन दो दो का मुझे तुम्हारे साम ने सूचन दो को को कोended जोक्तंगता कोईड़ यापता तुम्हें तनहाई में तुम्हारे सामने दो करें। तुम्हारे दिल की हर हालत हमारा दिल समझता है मुहाबत करने वालों की हर मुश्किल समझता है गुजरती क्या है चाहत में ये दिल कुछ कहे नहीं सकता मुझे तुमसे मुहाबत है मगर मैं कहे नहीं सकता करूं तो क्या करूं बोले बिना भी रहे नहीं सकता कहे दो कहे दो दिल की बाते ऐसा पल पे ओ नहीं ना रहू में ना रहे दो कले कल दिल को नहीं ना नीन अपनी ना जैन अपना न दिल की कोई मात अपनी ना खोश अपनी ना जान अपनी ना दिन अपना ना रात अपनी अब अपनी बेकरारी का मैं खुद ही हूँ तमाशाई ना बोलू तो जुबा जलती है बोलू तो है रुसवाई के बोलू तो है रुसवाई है ऐसा दर इस दिल में जिसे अब सहे नहीं सकता मुझे तुम से महाबत है मगर मैं कह नहीं सकता करूं तो क्या करूं बोले बिना भी रहे नहीं सकता कह दो कह दो दिल की बाती ऐसा पल पिर ओ नहीं ना रहू मैं ना रही तू कली कल पिर ओ नहीं कर दो कि अगाए प्रशा ना रहा पीज़े निदर के अगाए तो कर देखा यह जगाए जगा भाएट जांशा नेरे उते वे तुझे कोई जार्शे नहीं कर्मोनिया मेरा तिल बोल रहा है कोई पड़ी कड़बर होने वादी देखा शराब और शबाब दोड़ों इंसान को कमजोर कर देते हैं क्या बात अड़ेगा कोई प्राबलम मेरे तीन आद्मियों का खून हो गया बाबा किसे बेशक है तुम्हें कांग सिर्फ दो ही लोगों का हो जाता है एक तो राजन गैंग है और दूसरा वो छोपरा आजाय है मुझे पता लगा है कर रात वो मेरे टिसकुम बटा हुए इसल मार को जीत में बदलना जरूर आना चाहिए रमाकान चोधरी स्पीकिंग हलो इंस्पेक्डु साहथ शालिमार बिल्डिंग के बेस्मेंट में जो फूट हुए है उसमें जिल से छुटे हुए मुझरिम अजय चोहान का हान है आप कौन बोल रहे हैं मैं बस समझ लीजे इस कि इसका एक जिम्मेदार नागरिक बोल रहा हूं देखो तुम्हें बिलकुल डड़ने घवराने की जरूरत नहीं है किसी ने भी तुम्हारी तरफ आँख भरके भी देखा तो उसकी आँखें नोच लूँगा मैं आओ जरो मत मैं तुम्हारे साथ हूँ सिर्फ तुम्हें पैचानना है कि वो आदमी कौन है, इतना याद रखना कि जिसने तुम्हारी जान बचाई है, वो खुनी भी है, पानून की नजरों में मुझरिम भी है, देखो, लड़की को कैसे देखता तू? इसे गोर से देखो, इसने तीन मासूम लड़कियों का बलातकार भी किया है इन में से कोई भी नहीं है क्या? जी नहीं इसरी बार तुम्हें पुलिस टेशन बढ़ाया गया है, जिन जन पर पुलिस को शक है, उन सब को तुम्हारे सामने बेश किया गया है और तुम कहती हो कि इन में से कोई भी कातिल नहीं है अगर इन में से कोई कातिल है ही नहीं, तो मैं क्या करूँ? ऐसा ही किसी को पहचान लो? वो कातिल यहां है नहीं? या उसे तुम पहचानना नहीं जाती हो? आप जो भी समझेए, उस राच जिसने मेरी इज़त बचाई थी, मेरे लिए वो भगवान था. कहिए इंस्पेक्टर सहाब, क्या बात है? आज यहां कैसे, कहीं चन्नावन्ना मागने तो नहीं आ है? इन में से किसी को पहचानते हो? अहां, कौने हैं? यह वो लोग हैं जिनका कल रात कारपार्टी में मर्डर हुआ था. इन में से एक की जेब में तुमारे क्लब का कार्ड मेरा. मेरे क्लब में आने वाले लोगों कोई यह कार्ड्स मुख दिये जाते हैं. तुम अपने आपको बहुत समझदार समझते हों? एक बात पहूं, तुम जैसे समझदार लोग, कोई न कोई ऐसी छोटी गलती कर बैठते हों, जो कानून के लिए बहुत बड़ी हो जाती हैं. इंस्पेक्टर सहाब, आपके कानून से कोई अजनवी नहीं हूं है. बहुत पुरानी जान अचाने मेरी इससे, अब तक चार बार गिरफतार किया जा चुका हूं है. और हर बार फून के इल्जाम है. आखरी मर्तबा एक सब इंस्पेक्टर के पून का इल्जाम लगाए गया था. कहीं ऐसा नहों के पांच भी मर्तबा, कोई हाथ नहीं लगाएगा इन्हें. किसी दिन नाइट ड्यूटी के वक्त, किसी अंधेरी सी कली में मैं खोद इन से मुलाकात करूंगा. उमर के हिसाब से हाथों में काफी दम लगता है. ये दम मेरे हाथों को मेरी इमानदारी ने दिया है, और एक इमानदार पुलिस आफिसर होने के नादे, मैं तुम्हें सला देता हूँ. अपना वसीयत नामा बना कर रखो, क्योंके मौत किसी भी वक्त तुम्हारे घर का दर्वाजा कटकटा सकती है. अपना वसीयत वादे, ने दिया है. तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई यहाने की जब मैं जेल में था तो हर अफते कोई फोन करके मेरी खबर लिया करता था कि मैं कैसा हूँ कब रहाएंगा कल तक मैं समझता था कि वो मेरे बाबुजी थे लेकिन आज पता चला कि वो आप थे आपकी बेटी के साथ जो कुछ हुआ उसका मुझे बहुत दुख है लेकिन यह से मैंने नहीं किया आप विश्वास करें या ना करें आपकी बेटी का तोशी मैं नहीं जूट बोलता है तू मुझे तरी किसी बात पर विश्वास नहीं है और होगा भी नहीं आपकी बेटी होश में आकर जिस दिन इस बात का इकरार करेगी कि यह गुड़ा मैने नहीं किया तब भी आपको मुझे पर विश्वास नहीं होगा अगर आपको लगता है कि मुझे मारकर आप अपनी बेटी को बचा सकते हैं तो यह लीजिए खत्म कर दीजिए मुझे ले हमाव छ aliens अपको मुझे लुचा सकते हैं । हमाव कौन हो तुम और आप घर में घुसे कैसे निकलो यहां से परना पुलिस को बलाऊंगी पुलिस छोड़ा मुझे मैं न तु सुनाएगे पुलिस का कहा तुम बिल्कुल नहीं मानती वरना पुलिस लाइनप में खूनी को बराबर पैचान देती जूट नहीं बोलती बाबा अब यह बताएगी कि वो हरामजादा था कौन देखो मैं नहीं जानती वह कौन तुम खुद को इस तकलीफ से बचा सकती हो अगर मेरे सवाल का चवाब देती तुम उस राच जिस लड़के ने तुमें पचाया वह कौन था मैं उसे नहीं जानता हूं तुम सच बोले हो पहले तुम उससे जानती नहीं थी मगर अब तो पहँचानती हो यह नहीं यह नहीं यह अब तुम जूट बोल रही हो और जुट बोलने वाले लोग हमें अच्छे नहीं लगते हैं देखा इसे इतना माल कि यह सच बोलने लगे हैं फिर भी नहीं माने हैं तो उठा कर नीचे फैंक दो अच्छा निका जाने से पहले एक बार कंफर्म कर लोगी वह लड़ के जिन्दा है अमर गई और हां पब्लिक के बीच में खत्रा उठाने के जरूरत नहीं है कि कि अब आई कि अब आई अजे जिसकी तुम्हें तलाश है उसका पता मैं जानता हूँ कैसेट्स कैसेट्स कहा है यह जंग मेरी नहीं उन बेहनों की उन औरतों की है जिनकी जिनकी भरबाद करती तुम लोगों ने तेरी सबसे बड़ी जागीर वीडियो कैसेट्स थे ना सब मेरे पास है अगर चाहिए तो आकर ले जाएं सारे जहां से अच्छा हिंदोस्ता हमारा अजय चो अपनी कमजोरी बताओ अपने पार्टनर्स को अगर उनको पता चल गया कि कैसर्स मेरे पास नहीं है सबसे पहले वो मुझे को नहीं मार देंगा एक कैसर्स मुझे किसी ना किसी तरह हासल करने हो गया कि एस और है उया जहा मुझे हाँ अजयाँ! शेट! जाँ लेटो हो अजयाँ! बेटा ऑल मजल थड़ा लेट! प्रेवी मस्तकंदिल कंक्रितं सिंदूर शिरस इस्तितं गुला माधूपं अग्रयामी दुस्मन का ख़द करने के लिए पहले शिवा से बर्म दे शिवा बर्मों है शुब कर्मन से कभू न डरू शुब कर्मन से कभू न डरू न डरू बैरी शो जब चाहे लडू निश्चय कर अपनी जीत करू तुनो यहां किसकी मौत हो गई मौत मौत तो अब गोगी डिका मुझे हिंदुस्तान की हर रुस औरत की कसब चिनकी सिंदकी तुम लोगों ने परबाद करती और अब तर दो टान! दोग़ दोला है! झाल झाल कर दो कर दो झाल, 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 झाल! कर दो में इसके नुझा कर दो एपकिति द कर दो कि अवरतों का हमदर्द अबलाओं का मसीह बाबा क्या बात है मोनिया बड़े परेशान नजर आ रहे हूं बात ही कुछ ऐसी है बाबा ठीका बहुत प्राब्लम में है यह देखी मुझे उसके घर से क्या मिला हमने बहुत बड़े गलती कि एमोनिया बहुत बड़े गलती है हमने आजय को समझने में ना समझे कर दी है तुम फिकर मत करो बाबा समझ लो के अच्छे मर क्या वो शहर में जहां भी होगा मैं मौत बन कर वहां पहुत जाओंगा गोपाल का है मुझे बहुत भूक लगी थी इसलिक खाना लाने भीजा आता ही होगा लोग आ गया ओ ब्रादर जल्दी करो बहुत भूक लगी है वहीं पर खळा रहे है ते यह तेरों से रहा है मुनिया मैं बात कर रहा हूँ मैं पब्लिक मिटिंग में जा रहा हूँ क्या बाबा इसका मतलब आप यहां नहीं आ रहे हैं नहीं मुनिया पब्लिक मिटिंग में जाना बहुत जरूरी है और हाँ याद रखना उस हराम जाते ने डेका को मारा है All the best मैंने कहा ना बाबा आप ते करमत कीजे इसके लिए तो मैंने बहुत मज़दर चीज मंगवाई है अचा अचा All the best पब्लिक मीटिंग लिए हां गुडबाइ यहां अब तो तुम तीनों को सबच में आगे होगा कि अगर हमारे वो कसेत हमें नहीं मिले तो तुम तीनों के साथ क्या होगा तू अपना वक्त बरबाद कर रहा है मारते मुझे अगर मैं बच गया ना तो तेरी मौत निश्यत है अब मैं तुम लोगों को बताऊंगा के वो कसेट बनते कैसे हैं मैं इस लड़की के साथ एक कसेट पर तुझे मेरे साथ जो कर नाइकार मेरे के लड़की को छोड़ दे यह जहर इसे पिला दे या तो यह जहर पिएगा या तो फिर यह लड़की अपने कपड़े उतारेगी देखो देखो तुम रोग जैसा कोगे एसे ही करोगी अंकि यह जोर्दो दो अट नाइव सित्सक्राइब कर ना तुम्हे कि आइपीसा डैा तुम्हे कि का सोल के ट्रीлем किया पैया इश्क है इंड़ इंड़ D क्र दूस्त था एब Azzys! dii! ph मार ब अवर अभडवails! а murder Umu! काल घाँ! होले वे ल ल अ व ल द ल कर दो ल ल अ कि अ कि इस अ कि दिएंगो जासिए कर दो कर दो कर दो ख कर दो तो सुपना समभी जैंग! कर दो कर दो कर दो सारे जहां से अच्छा हिंदोस्ता हमारा और इन सब से अच्छे ये मासुन बच्चे जो कि हमारे देश का खुमिश्य है कल नहीं हमारे देश की बाद दोर संभालनी है मगर इन्हें में से कोई बच्चा बड़ा होकर दहे इसके लिए अपने पत्ति को मारेगा किसी लड़की की आबरू से खेलेगा मैं चाहता हूँ इन बच्चों को अभी से वो शिक्षा दी जाए जिससे कि इनके मन में भी नारी के प्रती वो भावना वो आदर पैदा हो जाए जो कि मेरे मन मारने का दूख नहीं है रहे को पाजा के उनको पता दूँगी उनके माते मिले कलंग को अपने अजे ने अपने गुंशी दोग दिया मा नहीं, मा नहीं बाए तो जाए इस अपने वो प्रता है झाए झाए प्रता है प्रता है झाए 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 फसे यह रहु मुग मुग झाल भृव इन मुग हूँ अजय जब तुछ अजय लग नह लुग को यह लुग घजय अजय रहु अजय पुछ अजय वखको टुड़ फिफ माईह सुझा त whales वारी जवास D' 003 सिक और अपको । प्रूश solic में लाओं। झाल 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 झाल